हेलो गाइस, आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो गाइस आज हम पढ़ने वाले हैं class 10th का chapter number 2 acid base and salt, जो है science से केमिस्ट्री वाले पार्ट से। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है केमिस्ट्री वाले से, मतलब कि इसमें से थोड़ी ज़्यादा वेटेज के क्वेश्चंस आते हैं बोर्ड एग्जाम में और एस ए वन जो भी आपके यूटी वूटीज़ होते रहते हैं। तो ये नया बिल्कुल चैप्टर हम शुरू करने वाले हैं। इससे पहले हमने मैथ्स का ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर बिल्कुल ख़त्म करके उसकी प्लेलिस्ट भी बन चुकी है, जाके देख लो। बहुत सारे चैप्टर्स हैं जो हमने ख़त्म कर दिए हैं। तो अभी तक आपने अगर प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो मेरे चैनल पर जाओ और प्लेलिस्ट वाले सेक्शन से सारी प्लेलिस्ट देख लो। तो आज हम शुरू करने वाले हैं chapter 2 acid bases and salt. तो आप यहाँ पे बैकग्राउंड देखोगे तो यहाँ पे मैंने थोड़ा केमिस्ट्री वाला माहौल बनाने की कोशिश करी। तो acid base and salt जो चैप्टर है वो बहुत ही ज़्यादा ईजी है अगर आप इसको अपनी डे टू डे लाइफ से कनेक्ट करते हुए चलोगे, रिलेट करते हुए चलोगे कि acid कहाँ पाए जाते हैं, Base कहाँ पाए जाते हैं। अगर ऐसे आप करोगे तो आपके लिए बहुत ईजी चैप्टर है। लेकिन अगर आपने इसे बोरिंग ढंग से पढ़ा, आपने ये बोझ की तरह से पढ़ा, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हार्ड चैप्टर बन जाएगा। तो सबसे पहले इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि acid Base क्या होते हैं और इंडिकेटर्स क्या होते हैं। तो ये तीन पार्ट हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं what do you mean by acid and base. तो यहाँ पे आप डिफ्रेंशिएट देख पा रहे होंगे। Acid, acid are sour in taste. Acid जो होते हैं वो खट्टे होते हैं टेस्ट में। खट्टे इन द सेंस, आपने कभी नींबू खाया होगा, नींबू तो आपने खाया ही होगा, तो नींबू में भी acid होता है। ये तो आप नाइन से पढ़ते हुए आ रहे हो कि नींबू में भी acid होता है। कौन सा acid होता है? सिट्रिक acid होता है, ठीक है। टमाटर में भी acid होता है, कौन सा होता है? टार्टरिक acid होता है। और भी बताऊं, और विनेगर में भी acid होता है। बहुत सारी चीज़ें जो आप अपनी आम ज़िंदगी में देखते हो उनमें acid होता है। अब आप बोलोगे नहीं सर हम तो उन्हें खा सकते हैं, तो यहाँ पे भी लो मतलब वीक acid भी होते हैं और स्ट्रॉन्ग acid भी होते हैं, जैसे कि आप अभी यहाँ पे देख रहे हो, मैं अभी आपको बताऊंगा, ठीक है। वीक acid ज़्यादा सर एडिबल होते हैं, पर स्ट्रॉन्ग acid एडिबल नहीं होते, वो बहुत ही ज़्यादा कंसेंट्रेटेड होते हैं। अभी मैं आपको ये आगे बताऊंगा। और ऐसी Base, Base में जब मैं आऊँगा मैं तब आपको एग्जाम बताऊंगा। Acid turn blue litmus to blue, sorry यहाँ पे आएगा blue litmus to red, sorry, ठीक है। यहाँ पे क्या है, acid, अगर लिटमस पेपर देखा है आपने, अगर आपने नहीं देखा तो मैंने एक शॉर्ट वीडियो बनाई है, उसमें मैंने लिटमस पेपर का एक एक्सपेरिमेंट करके दिखाया था acid and Base से, तो आप वो जाके देख लो। वहाँ पे जो रेड ब्लू लिटमस पेपर होता है ना, लिटमस क्या है, एक पेपर है, ठीक है, वो ना ग्रीन और ब्लू और रेड कलर का आता है। तो मैंने अगर acid को ब्लू से टच करा, जैसे कि ये पेपर है समझ लो, और मैंने नींबू से टच करा दिया, तो वो अपना जो लिटमस पेपर है ब्लू ना होके अब रेड कलर का हो जाएगा। तो वो क्या इंडिकेट करता है कि वो क्या है, एसिडिक इन नेचर है। ये अभी हम इंडिकेटर्स में जब आएंगे तब मैं आपको बताऊंगा। Acid gives H plus ions in aqueous solution, ये आती है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़। अभी आप अपनी पेज अगर पलटाओगे और पेज नंबर ट्वेंटी थ्री पे आओगे तो ये आपको पूरा एक एक टॉपिक दिखेगा what happen to an acid और Base in water solution कि जब हम Acid और Base को पानी के अंदर डालेंगे तो क्या होगा। यही मैं अभी आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। जो Acid होता है उसमें ना H plus ions present होते हैं, मतलब कि जितने भी Acid होंगे उसमें H plus ions होंगे। जैसे आप उसे पानी में डालोगे तो वो H plus ion जो है, जैसे कि HCl आप एग्जाम्पल ले लो, इसमें H है तो ये H अलग हो जाएगा और Cl अलग हो जाएगा। पानी में डालते ही H plus में चले जाएगा और Cl negative अलग हो जाएंगे, दोनों अलग अलग हो जाएंगे, ठीक है। ये क्या होगा ना, H plus में टूट जाएगा और Cl negative, तो ये दोनों टूट जाएंगे, ठीक है। पानी में फिर आपको एक जगह H H plus दिखेंगे, फिर Cl minus अलग अलग दिखेंगे, ठीक है। मतलब केमिस्ट्री की भाषा में ऐसे नेकेड आई से नहीं दिखेंगे आपको, ठीक है। आप कुछ स्ट्रॉन्ग Acid देखते हैं। स्ट्रॉन्ग Acid क्या होते हैं? HCl, hydrochloric acid, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक Acid होता है। अगर आपके हाथ पे गिर गया तो वो आपको बर्न कर सकता है, मतलब हार्म पहुंचा सकता है आपकी स्किन को। H N O three nitric acid और H two S O four. अब आप यहाँ देखोगे तो मैंने लिखा है kings of acid. Sulphuric acid जो है इससे ज़्यादा खतरनाक कोई Acid नहीं होता। अब आप बोलोगे क्यों सर, इसमें ऐसा क्या होता है? ये बहुत ही ज़्यादा कंसनट्रेटेड होता है, मतलब ये अगर आपके हाथ पे गिर गया ना, जैसे कि यहाँ से बीकर से गिर रहा है, अगर ऐसे गिर गया तो आपका हाथ क्या हो सकता है, बर्न हो सकता है, या तो मतलब छेद हो जाएगा, इतना खतरनाक होता है। आप देखते हैं कुछ वीक Acid. वीक Acid में आता है एथेनॉइक Acid, जो जिसका फॉर्मूला ही देख लो कितना बड़ा है, C H three C O O H, formic acid. अब अपनी बुक में एक टेबल देखो, मैं आपको बताता हूँ कौन से पेज नंबर पे, 28 पेज नंबर पे देखो, वहाँ पे कुछ Acid के नाम दिए और किसमें पाए जाते हैं वो भी बता रखे हैं। तो विनेगर में एसिटिक Acid पाए जाते हैं, मतलब कि ये वीक Acid है। ऑरेंज में सिट्रिक Acid, ये भी वीक Acid है। टर्माइंड, टर्माइंड में टार्टरिक Acid, ये भी क्या है, टर्माइंड मतलब इमली, ये भी एडिबल होता है, ये भी एडिबल, सब एडिबल हैं। और ये देखो यहाँ पे आंट स्टिंग, आंट स्टिंग का मतलब जानते हो क्या होता है? जब चींटी काटती तो वो उसमें भी मेथानोइक Acid होता है, वो भी हमारे क्या होता है, Acid होता है। और कांटे वाला पेड़ होता है जिसको अगर आपको लग जाए ना तो खुजली खुजली हो जाएगा, उसमें भी क्या होता है, Acid होता है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ों में Acid होता है। अपने घर पे देखना, जो चीज़ भी, अब हर चीज़ को चाटने मत लग जाना, हर चीज़ को टेस्ट मत करने लग जाना, हर चीज़ में कुछ ना कुछ मत करना, वरना आप क्या अपने आप को हार्म पहुंचा सकते हो, ठीक है। तो ये आ गया हमारा Acid वाला सेक्शन। क्या Acid सोरिन टेस्ट होते हैं, ब्लू लिटमस को रेड में चेंज करते हैं, पानी में डालेंगे तो क्या H plus ions में टूट जाएगा। स्ट्रॉन्ग Acid में ये तीन नाम याद कर लो, बहुत है। वीक Acid में तो citric acid, acetic acid, ethanoic acid, formic acid, ये सब याद कर लो, ठीक है। इनके फॉर्मूले, एच सी एल फॉर्मूला है, वरना पूरा नाम इसका हाइड्रोक्लोरिक Acid है। इसका क्या है, एच एन ओ थ्री मतलब नाइट्रिक Acid, इसका है सल्फ्यूरिक Acid, ठीक है। ये इनके फॉर्मूलाज हैं, यहाँ पे मैंने फॉर्मूला और, अ, नाम दोनों लिखा है, ठीक है। अब देखते हैं Base. Base क्या है? Base are bitter in taste. ये खट्टा होता है तो ये कड़वा होता है। आपने कभी साबुन टेस्ट करा है? वैसे नहीं, मतलब कभी कभी चले आते हैं ना पेट में ऐसी, तो आप नोटिस करोगे कि वो ना बिटर होता है, कड़वा होता है, मतलब उसको मुंह में डालते ही ना अजीब सा मन हो जाता है। तो ये वो क्या होते हैं, बिटर इन टेस्ट होते हैं।
Bases turn red litmus to blue, ये ब्लू को रेड में कर रहा था तो ये रेड को ब्लू में कर रहा है। अब आप इनमें कंफ्यूज हो जाओगे, तो ये याद रखो कि रेड है ना तो Base से बी, बी से Base, बी से ब्लू, ठीक है। फिर ये तो आपको आइडिया आ ही जाएगा। जैसे कि ये H plus ions में टूट रहा था, ये किसमें टूटेगा, ओ एच नेगेटिव आयंस में। इसको हम हाइड्रोक्सी भी कहते हैं, हाइड्रोक्सी आयन में टूट जाएगा ये एक्वस सॉल्यूशन में। अब यहाँ N A O H example देख रहे हो तो ओ एच नेगेटिव का अलग हो जाएगा, इसमें क्या होगा एन ए प्लस अलग हो जाएगा और ओ एच नेगेटिव अलग हो जाएगा, ठीक है। ये दोनों क्या हो जाएंगे, अलग अलग हो जाएंगे एक्वस सॉल्यूशन में डालते ही। अब इसके एग्जाम्पल है N O H. N O H क्या होता है हमारा डिटर्जेंट, साबुन, ये सब। K O H calcium, uh, hydroxide, C A O H का whole twice, C A O H का, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस क्या होता है, वो क्या कहते हैं उसे, लाइम, चूना पत्थर, चूना पत्थर का फॉर्मूला ये होता है, ठीक है। वीक Acid में आता है हमारा अमोनियम हाइड्रोक्साइड। अमोनियम हाइड्रोक्साइड आपको यहाँ नहीं मिलेगा, वो आपको कोई केमिस्ट्री की दुकान पे ही मिलेगा, ठीक है। अब देखते हैं हम Acid Base इंडिकेटर्स। अब हमारे कुछ इंडिकेटर्स होते हैं। अब इंडिकेटर होते क्या हैं पहले यही देख लेते हैं। Indicator, indicator indicate that the substance either be acidic in nature और बेसिक इन नेचर। इंडिकेटर ये इंडिकेट करते हैं कि जो चीज़ पे हम इंडिकेटर टेस्ट कर रहे हैं वो एसिडिक नेचर का है या बेसिक नेचर का है, ठीक है। जैसे कि अब हमारे तीन तरीके के इंडिकेटर होते हैं, तीनों आपके केमिस्ट्री वो एनसीईआरटी बुक में लिख रखे हैं, नेचुरल इंडिकेटर, सिंथेटिक इंडिकेटर और ओल्फैक्टरी इंडिकेटर। तो सबसे पहले देखते हैं natural indicator. These indicators are obtained from the plants in the nature. Natural से क्या लगता है, नेचर से ही पाए जाते हैं, तो इसमें भी यही लिखा कि ये इंडिकेटर नेचर में पाए जाने प्लांट से लिया जाता है। जैसे कि लिटमस सॉल्यूशन, लिटमस सॉल्यूशन जो होता है, अब आप अपने फर्स्ट पेज पे आ जाओ, बिल्कुल फ्रंट पेज में एनसीईआरटी की बुक, जहाँ पे पेज मतलब जहाँ से चैप्टर शुरू ही हो रहा है, यहाँ पे देखोगे litmus solution is a purple dye which is extracted from lichen. ये एक पेड़ से पाया जाता है जिसे हम लिचन कहते हैं, लाइकन कहते हैं, जो आपकी प्रोनाउंसिएशन कहती होगी। तो ये क्या एक सॉल्यूशन है जिसको हम कहाँ से एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, एक पेड़ से अब ले रहे हैं, नेचर में जो पाया जाता है। अब आप बोलोगे अभी तो आपने बताया कि ये लिटमस तो एक पेपर होता है, लिटमस पेपर जो है वो हमारा सिंथेटिक इंडिकेटर में आता है, क्योंकि सॉल्यूशन क्या है, हमने एक्सट्रैक्ट किया और बेच दिया, लेकिन पेपर क्या है, हमें उसे सिंथेसाइज करना पड़ेगा, क्या वो फैक्ट्रीज में डालना पड़ेगा, लिटमस सॉल्यूशन का पेपर बनाएंगे तब हमारा क्या होगा, ये लिटमस पेपर मतलब लिटमस पेपर फॉर्म होगा। टर्मरिक, ये भी आप अभी मेरे चैनल के अगर शॉर्ट वीडियो के सेक्शन में जाओगे तो आपको टर्मरिक का भी दिख जाएगा कि मैंने उसमें पूरा कर रखा था, रेड से ब्लू, ब्लू से ग्रीन, बहुत सारी चीज़ें हो रही थी। अभी मैं आपको पिछले वाले पेज में बताऊंगा। रेड कैबेज और चाइना रोज भी इसके एग्जाम्पल है। अब देखते हैं हमारा synthetic indicator. Synthetic indicator they are chemical indicator. ये क्या होते हैं, केमिकल इंडिकेटर होते हैं, मतलब केमिकली क्या करते हैं, इंडिकेट करते हैं। इसका सबसे दो एग्जाम्पल आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखने, मिथाइल ऑरेंज, ये आपका बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, और एक ये इंपॉर्टेंट, ठीक है, मिथाइल ऑरेंज और फिनोफ्थलीन। लिटमस पेपर देखो सिंथेटिक इंडिकेटर में आ गया। ये दोनों जो होते हैं ये भी इंडिकेटर होते हैं, पर ये सिंथेटिक होते हैं, मतलब कि केमिकल्स होते हैं।
ठीक है, अब आता है तीसरा type, <laughs> sorry, olfactory indicator. These indicator change its odour. Odour को मतलब हम स्मेल कहते हैं, when acid and base tested. ये क्या होते हैं ना, कुछ चीज़ है जैसे कि एग्जाम्पल है क्लोव ऑयल, लौंग का तेल क्लोव ऑयल होता है। अगर मैं उससे acid टेस्ट करूँ, क्लोव ऑयल में मैं अगर नींबू निचोड़ दूँ तो वो ना अपना बहुत तेज कर लेगा, क्या स्मेल तेज कर लेगा, ठीक है। वो अपना स्मेल चेंज करते हैं, किसी चीज़ में Base में वो बिल्कुल कम हो जाएगा, मतलब स्मेल गायब, और किसी में बहुत ज़्यादा हमें, अ, मतलब सूंघे, मतलब सूंघेंगे तो बहुत मतलब नाक में लगेगी बिल्कुल, ठीक है। इसके एग्जाम्पल हो गए वनीला एक्सट्रैक्ट। वनीला एक्सट्रैक्ट आपको पता होगा, वो जो डालते हैं ना आइसक्रीम केक में, वो वाला वनीला एक्सट्रैक्ट, ठीक है। Where from the litmus solution obtain, अब वही क्वेश्चन आ गया, litmus solution is obtain from lichen plant and litmus solution is purple in colour, ठीक है। ल-, ये कहाँ से पाया जाता है, लिचन से पाया जाता है और ये पर्पल इन कलर होता है। As well as the litmus paper is also made from the lichen like lichen plant, but by chemical process litmus paper make and this is available in two colour, blue and red, ठीक है। ज़्यादा मुश्किल मैंने लिखा नहीं, मेरे को पता है कैसा लगता है, ठीक है। अब देखते हैं हमारा how indicator work upon acid and base. मैंने अभी आपको तीन तरीके के इंडिकेटर बताए, उनके एग्जाम्पल बता दिए कि acid में कैसे कलर करेगा, Base में कैसे कलर करेगा। टर्मरिक येलो कलर का होता है, acid में डालूंगा तो येलो ही कलर कराएगा, पर Base में डालूंगा तो रेडिश ब्राउन हो जाएगा। लिटमस सॉल्यूशन कैसे कलर का होता है, पर्पल कलर का होता है, लेकिन acid में वो रेड कलर का हो जाएगा और Base में ब्लू कलर का हो जाएगा। चाइना रोज डार्क पिंक का होता है, acid में तो वही रहेगा पर Base में ग्रीन कलर का हो जाएगा। अब मैं आपको नेक्स्ट पेज में अब सिंथेटिक इंडिकेटर देखते हैं। लिटमस पेपर जो होता है ब्लू और रेड में पाया जाता है, लेकिन acid में वो ब्लू से रेड में जाता है और Base में रेड टू ब्लू जाता है। मिथाइल ऑरेंज नाम से पता लग रहा है ऑरेंज कलर का होता है, acid में वो रेड कलर का हो जाता है, Base में येलो कलर का। फिनोफ्थलीन जो होता है वो कलरलेस होता है, उसका कोई कलर ही नहीं होता, और acid में डालूंगा उसमें तो वो कलरलेस ही रहेगा। ये ना सॉल्यूशंस होते हैं, ठीक है, ये दोनों सॉल्यूशन है, ये पेपर है। और अगर मैं फिनोफ्थलीन को Base में डालूंगा तो वो कलरलेस से अपने आप को कलर कर लेगा, पिंक कलर का हो जाएगा, ठीक है। ओल्फैक्टरी इंडिकेटर, अनियन भी इसका एक एग्जाम्पल है। अगर मैं अनियन को रस निकालूं और उसको acid में डाल दूं तो वो नॉर्मल रहेगा, मतलब कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन Base में डालूंगा तो लेस ओडोर, मतलब उसकी सारी स्मेल क्या हो जाएगी, गायब, वैनिश। क्लोव ऑयल भी acid में डालूंगा हाई ओडोर, मतलब भाई साहब बहुत खतरनाक बदबू आने लगेगी, Base में गायब। वनीला एक्सट्रैक्ट में भी हाई ओडोर, बिल्कुल बहुत खतरनाक आएगी, लेकिन Base में गायब। तो ये कुछ एग्जाम्पल हो गए। अब ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है, थोड़ी सी लंबी हो गई होगी, कोई बात नहीं, Base इंपॉर्टेंट होता है हमारा क्रिएट करना, हमने Base पूरा समझ लिया। अब अगली वीडियो में मिलेंगे मेटल और acid कैसे रिएक्ट करते हैं या Base और मेटल कैसे रिएक्ट करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। तब तक take care of your and family, bye bye. Video अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को करना सब्सक्राइब, बाय बाय।